नमस्कार खुलेंगे दुनिया के रास राजदामा दुनिया के साथ में प्रिया राजिस्तान के भरतपूर में बिजेपी नेता क्रपाल जगीना हत्याकान के अरोपी की बुध्वार को गोलियों से भून कर हत्या कर दी गई गटा बुध्वार दोपर करीब 12 बजे आमोली टोल प्लाजा के पास की है आरोपी कुलदीप और उसके साथ ही विजेपाल को पुलिस बस से पेशी के लिए भरतपूर कोट ले जा रही थी बस जब आमोली टोल प्लाजा पर रुकी तो वहां मोजूद दो बदमाश बस में चड़े उन्होंने पुलिस कर्मियों की आखों में मिर्च डाल दी इसके बाद करीब 15 राउन फायर कर कुलदीप की हत्या कर दी विजेपाल घायल है दोनों आरुपी सेंटरल जेल में बन थे घटा में दो पेसेंजर को भी गोली लगी है पुलिस ने चार आरुपीयों को हिरासत में लिया है एस पीम रदल कछावा ने बताया कि चालानी गार्ड इन्हें लेकर आ रहे थे टोल के फुटेज पुलिस ने बरामत कर आरुपीयों की पहचान की है बदमाशो की गाड़ी बरामत कर ली है विजेपाल की हालत ना जुक है पुलिस ने सिस्टिवी फुटेच के अधर पर अरुपियों की पहचान कर पीछा शुरू किया चार अरुपियों को हिरासत में ले लिया बाकी की तलाश की जा रही है सुत्रों के अनुसार कुल्दिप हत्या कानम में पुलिस ने विश्णू, सोरप, धर्मराच और बबलू नाम के चार अरुपियों को हिरासत में लिया है पुलिस ने इन चारों को रुदावल थाना शेतर में हिरासत में लिया है इस वरान विश्णू और बबलू को पेर में गोली लग गई थी जिनने रुदावल C.H.C. से धोलपूर के अस्पताल में रिफर्क किया गया है वहीं अनदो अरोपी सोरोप और धर्मराज को रुदावल पुलिस कस्टडी में सोब दिया गया है इधर प्रारंब्रिक जार्श में सामने आया कि बदमाशों ने कुल्दिप के शरीर में छे गोलिया उतार दी थी इन में चेहरे पर चार और सीने में दो गोलिया मारी गई थी भरतपूर में दस महीने पहले चार सितमबर 2022 को विजेपी नेता कुल्दिप जगीना की हत्या की गई थी बदमाश तीन बाइक और दो कारों में सवार होकर आये थे इस केस में कुल्दिप जगीना और उसके साथी विजेपाल को आरोपी बनाया गया था पुलिस के मताबिक हत्या जमीनी विवात के चलते की गई थी 48 साल के कृपाल जगीना जमीन कारोबरी थे उनके खिलाफ 15 मामले दर्ज थे रेलवे सलाकर समीते के सदस्ट भी थे हिंदुवादी संगठों ने उनका जुराव था बाजपासासत के भी करीबी थे बेटी ABPP से कॉलेज की अध्यक्ष रच चुकी थी ऐसे ही बने रहे हैं राजनामा दुनिया के साथ नहीं लेपाद है